Hello friends, welcome to study news. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए विमान B777 में एडवांस मिसाइल डिफेंस सिस्टम होगा। तो इस विमान में क्या खास बात होगी, कैसी डिफेंस सिस्टम होगी, जानेंगे इसके बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शीर्ष भारतीय गणमान्य लोगों को लाने और ले जाने के लिए विशेष रूप से निर्मित दो B777 विमान सितंबर तक boieng कंपनी की ओर से air india को सौंप दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए B777 को बनाया गया है। इसमें विशेष रूप से मिसाइलों से लैस इसे किया गया है। इन विमानों की डिलीवरी फरवरी या मार्च में होनी थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से इसकी डिलीवरी सितंबर तक होगी। इन विमानों में एडवांस मिसाइल सिस्टम होंगे, जिन्हें large aircraft infrared countermeasures और सेल्फ प्रोटेक्शन सूट्स कहा जाता है। इन एयरक्राफ्ट्स को air india को सौंपा जाएगा, लेकिन इसे air india के पायलट नहीं चलाएंगे, इसे हमारे इंडियन एयरफोर्स के पायलट चलाएंगे। Large aircraft infrared countermeasures के बारे में जान लेते हैं। ये दूसरे बड़े विमानों के man-portable मिसाइलों से बचाता है। ये चालक दल को सिक्योरिटी संबंधित सूचनाएं देता है, false alarm rates को डिक्रीज़ करता है और इंफ्रारेड मिसाइल सिस्टम को ऑटोमेटिकली काउंटर करता है। इसमें आप देख सकते हैं ये इंफ्रारेड मिसाइल सिस्टम से सिक्योर कर रहा है एरोप्लेन को। ये सारे इक्विपमेंट है large aircraft infrared countermeasures के। सेल्फ प्रोटेक्शन सूट्स में प्रोटेक्टिव सूट्स होते हैं जिसको पहना जाता है, जो इमरजेंसी में पहना जाता है। इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति air india के B747 विमानों से यात्रा करते हैं, जिन पर air india वन का लोगो लगा हुआ है। इसे air india के पायलट चलाते हैं। जब ये B747 विमान इन गणमान्यों को लेकर उड़ान नहीं भरते, तब उनका इस्तेमाल भारतीय राष्ट्रीय परिवाहक व्यवसाय परिचालनों के लिए किया जाता है। लेकिन B777 का इस्तेमाल केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति और वीआईपीज़ के लिए किया जाएगा। आई होप आपको यहाँ कुछ समझ में आया होगा। So thank you for watching this video. Please subscribe, share और कमेंट।